खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
नमस्कार, स्वागत है आपका ABP News में। आपके साथ मैं हूँ अखिलेश आनंद। एक बड़ी खबर आ रही है, प्रियंका गांधी आज शाम प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाली हैं। शाम चार बजे का वक्त बताया जा रहा है, प्रियंका गांधी की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। तो सियासी सरगर्मी अपने उफान पर है और इस बीच एक ताजा जानकारी यह मिल रही है कि प्रियंका गांधी शाम चार बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगी। तीन दिनों से वो कार्यकर्ताओं से मुलाकात कर रही हैं, बातचीत कर रही हैं। पूर्वी यूपी की उन्हें कमान मिली है और सक्रिय हो चुकी है पूरी तरीके से राजनीति में। और आज शाम चार बजे का वक्त जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगी, तो ऐसे में ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आखिर वो क्या बातें रखेंगी। आपको बता दें, पिछले तीन दिनों से Lucknow में कार्यकर्ताओं से उनके मिलने का कार्यक्रम जारी है। वहाँ पर उन्होंने रोड शो भी किया था Rahul Gandhi के साथ। पूर्वी उत्तर प्रदेश की कमान जब से प्रियंका गांधी को सौंपी गई है, तब से राजनीति के केंद्र में एक तरीके से आ चुकी है वो। लगातार उनकी चर्चा हो रही है और अब शाम चार बजे का वक्त मुकर्रर किया गया है जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाली हैं। तो जाहिर तौर पर यह देखना बड़ा अहम हो जाता है कि आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान वो क्या बात रखेंगी। आज शाम चार बजे प्रियंका गांधी की प्रेस कॉन्फ्रेंस है और जब से सक्रिय हुई राजनीति में, सक्रिय तौर पर उनकी भूमिका जब से कांग्रेस ने वहाँ पर तय की है उत्तर प्रदेश में, लगातार उनकी चर्चा हो रही है। और खास तौर पर अगर पूर्वी उत्तर प्रदेश की बात की जाए, वहाँ पर सियासी सरगर्मी उफान पर है, क्योंकि वहीं वाराणसी है प्रधानमंत्री का संसदीय क्षेत्र, गोरखपुर है यूपी के मुख्यमंत्री का इलाका, और ऐसे में क्या कमाल कर पाएँगी प्रियंका, यह देखना बड़ा अहम हो जाता है। और इन सबके बीच ये ताजा जानकारी कि आज शाम चार बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगी प्रियंका गांधी। और आपको एक बार फिर से याद दिला दें, उत्तर प्रदेश के दौरे पर हैं प्रियंका। तीन दिनों से वो कार्यकर्ताओं से वहाँ पर मुलाकात कर रही हैं, उनसे बातचीत कर रही हैं, उनका मन टटोल रही हैं। बाकायदा उन्होंने रोड शो भी किया था। प्रियंका गांधी के Lucknow दौरे का चौथा दिन। और ये देखिए, अब चार तस्वीर आपके सामने है। अमेठी 2009 की तस्वीर आप देख रहे हैं जब प्रियंका प्रचार करने के लिए वहाँ पर पहुँची थी। इसके अलावा आप देखिए, अमेठी का ही दृश्य 2012 का है। बाकी की दो तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। और आज चार बजे अब प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाली हैं प्रियंका गांधी। राजनीति में लंबे वक्त से हैं, प्रचार करती रही हैं कांग्रेस के लिए, लेकिन खुद अब सक्रिय तौर पर वो आ चुकी हैं। उनका पदार्पण राजनीति में हो चुका है। देखना अहम होगा कि आखिर वो कांग्रेस के लिए क्या कर पाती हैं उत्तर प्रदेश में।
और इस बीच हमारे साथ पंकज झा जुड़ गए हमारे सहयोगी फोन लाइन पर। पंकज, आज शाम जो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, क्या खास रह सकता है, कुछ जानकारी मिल पा रही है?
देखिए, कांग्रेस महासचिव बनने के बाद और यहाँ पार्टी की कमान संभालने के बाद तीन दिनों की आज लगातार बैठक है, पहला प्रेस कॉन्फ्रेंस है और इसमें एक बड़ी खबर जो ये है कि बीजेपी की जो विधायक हैं, तीन बार सांसद रहे हैं अवतार सिंह भडाना और बड़े गुजर नेता रहे हैं हरियाणा से लेकर यूपी तक, उनकी आज पार्टी में ज्वाइनिंग हो रही है। दूसरा जो एक अहम जानकारी सामने आ रही है कि पीएल पुनिया जो कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं, छत्तीसगढ़ के प्रभारी भी हैं, उनके जरिए से जो अखिल शिवपाल यादव की पार्टी है उसमें और कांग्रेस के बीच गठबंधन की बातचीत भी शुरू हुई है। प्रियंका गांधी का क्या रोल रहेगा, वो खुद इस बार चुनाव लड़ेंगी कि नहीं लड़ेंगी, इन सब सारे सवालों पर बातचीत होगी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, तो ये जवाब मिल सकते हैं।
बिल्कुल, तो पंकज आप ये कह रहे हैं कि दरअसल जो कुछ सहयोगियों से बातचीत चल रही है, क्या कहां तक बात बढ़ी, इस बारे में प्रियंका अपनी बात रख सकती हैं और इसके अलावा जो कार्यकर्ताओं से उनकी मुलाकात हुई है उससे जुड़ा भी अपना अनुभव शेयर कर सकती हैं।
जी हाँ, बिल्कुल, आगे की रणनीति के बारे में पार्टी किस तरीके से काम करेगी, किसके साथ गठबंधन होगा, महान दल से हो चुका है, इन सब सारे मुद्दों पर आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो अपनी राय रखेंगी।
शुक्रिया पंकज झा इस जानकारी के लिए। तो चार बजे, शाम चार बजे आज प्रियंका गांधी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगी। उम्मीद यही की जा रही है कि वो जो कुछ सहयोगियों के साथ उनकी बातचीत चल रही है उत्तर प्रदेश में, उसके बारे में जानकारी दे सकती हैं और आगे की क्या रणनीति होगी कांग्रेस की वहां पर, इस बारे में भी जानकारी दी जा सकती है। दरअसल कई कार्यकर्ताओं से उनकी मुलाकात हुई है। और इस बीच हमारे साथ जैनेन्द्र भी जुड़े हैं हमारे सहयोगी इसी खबर पर और अधिक जानकारी के साथ। जैनेन्द्र, क्या अपडेट है इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को लेकर?
हाँ, देख रहे, देख रहे। देखिए, कल ये जानकारी दी गई थी कल शाम के वक्त की Priyanka Gandhi Vadra प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगी शाम को, और कुछ देर पहले आधिकारिक मैसेज आया है कि चार बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी Lucknow के कांग्रेस दफ्तर में। अंदर तैयारी पूरी हो चुकी है। ये दरवाजा जहां से एंट्री होगी मीडिया की, तीन बजे एंट्री दी जाएगी मीडिया की, और चार बजे का वक्त है, तकरीबन मुझे लगता है सवा चार तक प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हो जाएगी। jyotiraditya scindia भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद होंगे। हालांकि एक ये सूचना भी आ रही है कि एक, आ, आ, एक नेता की ज्वाइनिंग भी हो सकती है, लेकिन ज्वाइनिंग से ज्यादा अहम यह है कि प्रियंका गांधी जिम्मेदारी लेने के बाद यानी महासचिव बनने के बाद पहली बार आधिकारिक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं। तमाम सवाल जो उनसे पूछे जाने हैं उसके जवाब मिलने हैं। क्या वो चुनाव लड़ेंगी उत्तर प्रदेश से, आ, क्या एसपी बीएसपी के साथ गठबंधन की कोई गुंजाइश अभी बची है, आ, आ, कांग्रेस का क्या रोड मैप रहेगा, क्या मुद्दे रहेंगे, कैसे वो घेरने वाली है, बनारस को लेकर कयास लग रहे हैं कि वो, वो बनारस से लड़ सकती हैं। तो तमाम जो सवाल उठ हैं लोगों के मन में, पत्रकारों के मन में, प्रियंका गांधी को लेकर के, उनकी रणनीति को लेकर के, तीन दिनों तक उन्होंने बैठक की है। बैठक में उन्होंने क्या कुछ फीडबैक लिया, तमाम सवालों के जवाब मिलने वाले हैं अखिलेश चार बजे जब प्रियंका गांधी की प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी।
बिल्कुल जैनेन्द्र, और जैसा कि आप भी जिक्र कर रहे थे, बहुत दिलचस्प होगा ये देखना, महत्वपूर्ण होगा ये देखना कि अपने बारे में प्रियंका क्या कहती हैं, क्या वो खुद चुनाव लड़ेंगी, क्योंकि पिछले काफी दिनों से इस तरह के कयास लगाए जा रहे हैं कि हो सकता है वो भी चुनाव लड़ें। जैनेन्द्र।
तो शायद मेरी आवाज जैनेन्द्र तक नहीं जा पा रही है, दोबारा उनसे हम बात करने का प्रयास करेंगे। लेकिन बड़ी खबर आपको बता दें, प्रियंका गांधी आज शाम चार बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाली हैं। माना यही जा रहा है कि वो उसमें तमाम जानकारियां देंगी किस तरह की कांग्रेस की आने वाले दिनों में वहां पर रणनीति होगी और क्या लोकसभा चुनाव लड़ेंगी प्रियंका गांधी, इस सवाल का जवाब भी आज मिल सकता है। और क्या सोनिया की सीट रायबरेली से वो चुनाव लड़ेंगी, ये तमाम कयास लगाए जा रहे हैं, राजनीतिक हलकों में इसकी चर्चा है। राहुल पीएम के उम्मीदवार घोषित होंगे क्या, क्या इस बाबत भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जानकारी दी जाएगी? पति वाड्रा पर आरोपों का क्या जवाब वो देंगी, ये देखना भी बड़ा महत्वपूर्ण होगा। एक बार फिर से हमारे साथ जैनेन्द्र जुड़ चुके हैं। जैनेन्द्र, क्या आज इस सवाल का जवाब भी मिल सकता है कि प्रियंका चुनाव लड़ेंगी या नहीं? कोई तकनीकी खामी आ रही है, हम फिर से कोशिश करें कि जैनेन्द्र से बात करें, लेकिन देखिए क्या क्या जवाब आज मिल सकता है इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए, वो हम आपको बता रहे थे। और अब इन चार तस्वीरों पर जरा गौर फरमाइए, जो चार अलग अलग तस्वीरें हैं, अलग अलग जगहों की हम दिखा रहे हैं, अलग साल की तस्वीर है। अमेठी में 2009 में और 2012 में सक्रिय तौर पर प्रचार करती नजर आई थी प्रियंका गांधी, लेकिन अब राजनीति में उनका खुद पदार्पण हो चुका है। पूर्वी उत्तर प्रदेश की कमान उन्हें सौंपी जा चुकी है। कांग्रेस की अब वो महासचिव हैं। 11 फरवरी को जो उन्होंने रोड शो किया था वो दृश्य आप देख सकते हैं। ऐसे में आज ये देखना महत्वपूर्ण होगा, चूंकि औपचारिक तौर पर जब वो आज मीडिया से मुखातिब होंगी, बातचीत करेंगी, तो क्या कहती हैं। जब से उन्होंने महासचिव के तौर पर कांग्रेस में कार्यभार संभाला है, यह पहला मौका है जब औपचारिक तौर पर मीडिया से इस तरह से वो बातचीत करेंगी। तो माना यह जा रहा है कि जो कई सवाल हैं प्रियंका को लेकर राजनीतिक हलकों में, उनके जवाब आज मिल सकते हैं। मसलन क्या प्रियंका खुद चुनाव लड़ेंगी, इसके अलावा क्या स्ट्रेटजी रहने वाली है आने वाले दिनों में कांग्रेस की, क्या कुछ सहयोगी कांग्रेस के साथ आएंगे। और एक बार फिर से हमारे साथ जैनेन्द्र जुड़ चुके हैं, ABP News संवाददाता। जैनेन्द्र, जो मैं आपसे पहले सवाल पूछ रहा था, क्या इस सवाल का जवाब भी आज मिल सकता है कि प्रियंका क्या खुद चुनाव लड़ने वाली हैं?
बिल्कुल, ये सबसे अहम सवाल है जो शायद उनसे सबसे पहले पूछा जाएगा। कल भी जब प्रियंका गांधी आई थी मीडिया के सामने, जब महान दल के साथ गठबंधन का ऐलान किया गया था, उस वक्त भी पहला सवाल यही था कि क्या आप चुनाव लड़ेंगी। हालांकि प्रियंका गांधी ने किसी सवाल का जवाब नहीं दिया, वो मुस्कुराकर पीछे चली गई। तो ये सबसे पहला सवाल रहने वाला है शायद अखिलेश कि क्या वो चुनाव लड़ेंगी, अगर हाँ तो कौन सी सीट, क्या परंपरागत सीट जो रही है कांग्रेस गांधी परिवार की खासतौर पर उन सीटों से, या बनारस विकल्प हो सकता है, फूलपुर से भी उनके चुनाव लड़ने की मांग उठी है, Lucknow के कार्यकर्ताओं ने मांग रखी कि आप Lucknow से लड़िए, तो प्रियंका सबसे पहले क्या लड़ेंगी और लड़ेंगी तो किस सीट से? मेरे साथ उमेश पाठक भी है, वरिष्ठ सहयोगी, और Lucknow में रहकर के यहाँ की राजनीति पर पैनी नजर रखते हैं। उमेश जी, प्रेस कॉन्फ्रेंस को लेकर के सबसे दिलचस्पी हो रही है कि आज किन किन सवालों के जवाब मिलेंगे?
जी बिल्कुल, सबसे बड़ा सवाल यही होगा कि क्या प्रियंका इलेक्शन लड़ेंगी। और मैं आपको बता दूं, जो प्रियंका की टीम है वो केवल अमेठी रायबरेली तक सीमित नहीं है, वो इलाहाबाद में भी काम कर रही है। इसके अलावा फूलपुर में भी तलाशी जा रही है, उम्मीद है कि वहां पर क्या क्वेश्चन हो सकते हैं। हालांकि अगर बात की जाए बनारस की या काशी से लड़ने की, तो वहां की संभावनाएं अभी कम दिखाई पड़ती है। लेकिन अगर बात की जाए रायबरेली की और इसके अलावा अमेठी की बात की जा रही है, वहां पर इनकी टीमें लगी हुई है। जो प्रयागराज है और जो फूलपुर की सीट है उस पर भी उम्मीदें तलाशी जा रही है, उनकी टीम लगातार वहां पर काम कर रही है, फीडबैक ले रही है।
तौर पे सबसे बड़ा सवाल कि क्या वो लड़ेंगी, दूसरा अहम सवाल क्या हो सकता है प्रियंका गांधी की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद?
देखिए, दूसरा ये हो सकता है कि क्योंकि कांग्रेस ने पहले ही साफ कर दिया है कि वो सभी सीटों पर लड़ेंगे, सभी सीटों पर लड़ेंगे, यानी बड़ी पार्टियों से उनका कोई तालमेल नहीं होने वाला, गठबंधन नहीं होने वाला है। जैसा कल आपने देखा कि महान दल के साथ आई, तो क्या कोई और दल उनके साथ आ सकता है? जैसा कि बात चल रही है शिवपाल यादव की जो पार्टी है उससे भी बात चल रही है। शिवपाल यादव की पार्टी के एक महासचिव ने मुझे बताया कि आज भी कई बार बात हुई है और मुलाकात भी हो सकती है, इस दौरे पर भी मुलाकात हो सकती है और दिल्ली में भी मुलाकात हो सकती है। उसके बाद क्या तस्वीर हो सकती है, क्या कोई और गठबंधन बन सकता है, छोटे दलों के साथ वो कैसे आते हैं, क्योंकि पूर्व में भी कांग्रेस पार्टी इस तरह का कर चुकी है, तो ये सबसे बड़ा सवाल रहेगा।
बिल्कुल, तो जैसा उमेश जी ने बताया कि चुनाव लड़ेंगे तो किस सीट से और क्या गठबंधन आ, किस तरीके से कांग्रेस गठबंधन करने वाली है, ये दो अहम सवाल है। और उसके अलावा जाहिर सी बात है पति वाड्रा से पूछताछ की है ईडी ने लगातार पिछले दिनों में, उसको लेकर के प्रियंका क्या सोचती है, हालांकि इस पर उनका जवाब आ चुका है।
जी
बावजूद इसके खुल करके चूंकि पहली बार प्रियंका ऑफिशियली प्रेस कॉन्फ्रेंस करने बैठेंगी तो तफसील से सवाल किए जाएंगे और तफसील से उम्मीद है कि वो जवाब भी देंगी। जी अखिलेश।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया जैनेन्द्र और उमेश, आप दोनों का दर्शकों तक यह खबर विस्तार से पहुंचाने के लिए। शाम चार बजे प्रियंका गांधी की यह प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। इससे जुड़ी हर खबर लगातार आप ABP News पर देखते रहेंगे।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।